नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है अपने इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पे। आप सभी को पता है कि 17 मार्च 2023 को नए जिलों के गठन की जो घोषणा की थी गहलोत साहब ने, उनका आगे का जो कदम है वो गहलोत साहब की सरकार ने रख दिया है। उन्हीं के बारे में आज अपन एक छोटा सा वीडियो लेके आए हैं कि समझेंगे कौन-कौन से जिले कौन से जिलों से जो है अलग हुए हैं, कौन सी तहसीलें बनी हैं, कितनी जो है नई तहसीलें बनी है, कितने नगर परिषद बने हैं, इन सभी को थोड़ा सा समझने का प्रयास करेंगे। तो थोड़ा सा साथ लेके, जोश लेके इस वीडियो को देखना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, ताकि जो अपने नई एग्जाम आने वाली है उनमें अगर दो क्वेश्चन भी पूछते हैं तो आपके चार नंबर पक्के होने वाले हैं। थोड़ा सा इस वीडियो को डिटेल से ध्यान से पढ़ना, थोड़ा सा वीडियो को शेयर, लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। आज अपन पढ़ने वाले राजस्थान के नए जिलों का गठन, उसी के बारे में पहला जो पेज है उसको समझने का प्रयास करें भाई। बड़ा शानदार पेज है, देखिए भाई क्या कह रहे हैं। बजट दो हजार बजट 2022-23 की घोषणा की यहाँ पे बात कर रहा है कि क्या जो है घोषणा हुई थी बजट 2022-23 में क्या घोषणा हुई थी जिलों के बारे में, ठीक है। पहला पॉइंट क्या है, नए जिलों हेतु गठित कमेटी, देखो बहुत इंपॉर्टेंट है, नए जिलों हेतु गठित कमेटी कौन सी है आपको ये ध्यान रखना है। राम लुभाया कमेटी, पूर्व निर्वाचित आयुक्त आईएएस है ये, ठीक है, पूर्व आईएएस है, नाम है राम लुभाया कमेटी, ठीक है। कमेटी का जो गठन है वो कब किया गया, 21 मार्च 2022 को गठन किया गया, लगभग एक साल पहले इनका गठन किया गया और कहा गया राम लुभाया जी आपको जिलों के गठन से संबंधित हमें रिपोर्ट सौंपनी है कि कौन सा जिला जो है हमें नया बनाना चाहिए और कौन सा जिला हमें नया नहीं बनाना चाहिए, ठीक है। राम लुभाया जी ने साहब एक शानदार सी रिपोर्ट सौंपी गहलोत साहब को। सरकार द्वारा 19 जिले एवं 3 संभाग की घोषणा 17 मार्च 2023 को की गई। फिर से एक इंपॉर्टेंट फैक्ट आ रहा है भाई, पहली बात गठित कमेटी का नाम राम लुभाया कमेटी, ठीक है, कब की, 21 मार्च 2022 को। दो फैक्टर आ गए, दो तथ्य आ गए, ठीक है। अगले लाइन में क्या तथ्य आ रहे हैं, कितने जिले, 19 तो जिले और 3 संभाग, 19 जिलों का गठन किया गया और 3 संभाग का गठन किया गया। क्लियर है, कब, 17 मार्च 2023 को, लगभग एक साल बाद, कमेटी के गठन के एक साल बाद, लगभग 4-5 दिन पहले एक साल से, ठीक है, 360 एक दिनों बाद में, ठीक है, ध्यान रखना, ऐसे ही याद करना है भाई साहब। 17 मार्च 2023, 21 मार्च 2022 गठित राम लुभाया कमेटी, ठीक है, उन्नीस तीन, उन्नीस जिले तीन संभाग याद करने, अभी याद हो जाएंगे सब, एक साथ याद करा देंगे अपन, ठीक है। नए जिलों की अधिसूचना 4 अगस्त 2023 को भाई साहब गहलोत साहब ने एग्जाम से पहले, सभी जो एग्जाम आने वाले हैं उनसे पहले एक टप्पा फेंका है, क्या 4 अगस्त 2023 को नए जिलों की अधिसूचना जारी कर दी? भाई साहब सबको जिला बना दिया, ठीक है। सात नए जिले 7 अगस्त 2023 से प्रभावी हुए। स्थापना दिवस अगर पूछ ली जाए जिलों की, क्या पूछ लिया जाए कि जिलों की स्थापना दिवस कब मनाया जाएगा भाई साहब, इन जिलों का स्थापना दिवस कब मनाया जाएगा? तो 7 अगस्त 2023 को। अगस्त का महीना चल रहा है ना, हो गया पूरा अगस्त का महीना आपके पूरा हो गया है, तो 7 अगस्त 2023 को भाई साहब आपके क्या नए जिलों का स्थापना दिवस मनाया जाएगा। याद रखना उन्नीस सत्रह मार्च, 21 मार्च 2022, 17 मार्च 2023, 7 अगस्त 2023, 4 अगस्त को अधिसूचना जारी कर दी। 19 जिले, 3 संभाग, राम लुभाया कमेटी। याद कर लो भाई। नए गठित जिलों का उद्घाटन कब किया गया? 15 अगस्त 2023 को स्वतंत्रता दिवस पर। कब भाई? स्वतंत्रता दिवस पर। याद ऐसे ही करना पड़ेगा तभी जाके ये जिले जो है नए वाले आपको याद होंगे। 15 अगस्त 2023 को इन जिलों का उद्घाटन कर दिया गया। भाई साहब ये लो जिले, आप अब पढ़ते रहो, पढ़ते रहो और एग्जाम के लिए क्लियर करते रहो, ठीक है। ये आपको 5-6 फैक्ट आपको याद हो गए होंगे, मैं आशा यही करता हूं मैं लाडलो कि आपको ये फैक्ट जो है याद हो गए, ठीक है। अगले चलते हैं नए जिले कौन से तो जिले हैं, कौन से जिलों से अलग हुए हैं और किस संभाग के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। याद यही कर लेना, देखो घर के लिए कुछ मत छोड़ना, ठीक है। ये चलते हैं भाई साहब पहले क्रम संख्या एक पे कि क्रम संख्या नंबर पहली बात, नए गठित जिले कौन कौन से हैं, कौन से जिलों से इनको हटाया गया है। भाई साहब थोड़ा सा गलत लिख दिया गया है, ठीक है। कौन से जिलों से इनको हटाया गया है और संभाग कौन सा इनका रहेगा। क्लियर है इतनी बात? पहला ही देख लीजिए भाई साहब, याद करते हुए चले, मैं फिर आपको आगाह कर रहा हूं कि याद करते हुए चले तभी आपको याद होगा, ठीक है। पहला है अनूपगढ़ जिला। पहला जिला ही कौन सा है? अनूपगढ़ जिला। कौन से जिले से अलग किया गया है? बीकानेर गंगानगर जो डिस्ट्रिक्ट था उससे इनको अलग किया गया है। कुछ भाग जो है गंगानगर से लिया गया है, कुछ भाग बीकानेर से लिया गया है और किस संभाग में रखा गया है? तो बीकानेर संभाग में इनको रखा गया है। क्लियर हुआ? ठीक है। अनूपगढ़ बीकानेर गंगानगर से अलग किया गया है, संभाग इनका कौन सा है? बीकानेर है। दूसरा जिला बालोतरा जिला, जो कि बाड़मेर में पहले पड़ता था बालोतरा, ठीक है, बाड़मेर से अलग किया गया है और किस संभाग में है? तो जोधपुर संभाग में है। इतनी बात क्लियर हुई, दोनों को याद कर लो। अनूपगढ़ बीकानेर गंगानगर से अलग किया गया है, बीकानेर संभाग में है। बालोतरा बाड़मेर से अलग किया गया है, जोधपुर संभाग में है, ठीक है। पहले भी बाड़मेर जो है जोधपुर संभाग में हुआ करता था, अब भी बाड़मेर जोधपुर संभाग में है। तीसरा जिला है ब्यावर। तीसरा कौन सा जिला है? ब्यावर जिला है, जो कि अजमेर संभाग में पड़ता है। तो अजमेर, पाली, भीलवाड़ा और राजसमंद, ठीक है, इन जिलों से हल्का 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 जो है इसको जोड़ा गया है। इन जिलों में एक्स्ट्रा इसको जोड़ा गया है, इससे थोड़ा सा पार्ट छीन छीन के जिला बना दिया गया है। कौन से संभाग में है? अजमेर में है। ये लगभग सभी को क्लियर है मेरे लाडलो, ठीक है। अगला जिला डीग जिला, कौन सा? डीग, जो कि भरतपुर में आपके जल महलों की नगरी जिसको कहा जाता था, डीग जिला जो है बनाया गया है भरतपुर से अलग करके, ठीक है। भरतपुर से थोड़ा सा पार्ट अलग कर दिया गया है, डीग जिला बना दिया गया है। और संभाग भी कौन सा है मेरे लाडलो? भरतपुर इसमें रखा गया है। याद हो जाएगा, एक दो बार ऐसे ही वीडियो को देखते रहें, ठीक है। अगला जिला डीडवाना कुचामन, इसको डीडवाना अकेला मत लिखो रे, डीडवाना कुचामन, डीडवाना कुचामन जिला है भाई, भड़क मत जाना कुचामन वाले, डीडवाना कुचामन जिला है, नागौर डिस्ट्रिक्ट से इसको इनको अलग किया गया है और ये भी अजमेर संभाग में है। कौन से संभाग में है? अजमेर संभाग में। गंगापुर सिटी जो जिला है इसको बनाया गया है आपके सवाई माधोपुर और करौली से अलग करके, सवाई माधोपुर और करौली से अलग करके गंगापुर सिटी नाम से जिला बनाया गया है। ये भरतपुर संभाग में है। कौन से संभाग में है भाई? भरतपुर संभाग में। अगली बात देखो, दूदू जिला सबसे छोटा जिला, सबसे छोटा जिला, इनके फैक्ट के बारे में भी बात करेंगे अपन, लेकिन अभी केवल इतनी ही बात कर रहे हैं, एक थोड़ी सी बात कर रहे हैं कि हाँ ये जिले बने हैं, इतनी तहसीलें हैं, ठीक है। बाकी अगर आप सपोर्ट करोगे वीडियो को तो अपन आगे भी इसका बना देंगे, ठीक है। दूदू जिला है, जयपुर से हटके बना है और जयपुर संभाग में सबसे छोटे जिले के रूप में दूदू को जाना जाएगा भाई साहब, ठीक है। अगली बात करते हैं, जयपुर शहरी जिला बनाया गया है और जयपुर ग्रामीण जिला बनाया गया है, दोनों का ध्यान रखना भाई, जयपुर शहरी और जयपुर ग्रामीण, ठीक है। जयपुर शहरी भी जयपुर से अलग हुआ है और जयपुर ग्रामीण भी जयपुर को जोड़ के बनाया गया है, दोनों ही किस संभाग में रखे गए हैं? जयपुर संभाग में रखे गए हैं। तो क्लियर हुआ, याद हो गया होगा। अनूपगढ़, बालोतरा, ब्यावर, डीग, डीडवाना, कुचामन, गंगापुर सिटी, दूदू और जयपुर शहरी और जयपुर ग्रामीण, इतने जिले हैं। इनको अलग कहां से किया गया, इनको भी याद साथ साथ कर लेना। अगले जिलों की बात करते हैं भाई, जोधपुर ग्रामीण, ठीक है, और जोधपुर शहरी। जोधपुर ग्रामीण और जोधपुर शहरी, देखो जयपुर और जोधपुर दो ऐसे जिले हैं जिनको ग्रामीण और शहरी में बांटा गया है, ठीक है। और जोधपुर जोधपुर से अलग हुआ है और जोधपुर शहरी भी जोधपुर से अलग हुआ है, दोनों ही किस संभाग में है? जोधपुर में है मिलाडलो, क्लियर है। तेरहवा बारहवां जिला कौन सा है? फलोदी। बारहवां जिला कौन सा है? फलोदी जिला है, जो कि जो आपके कहां से अलग हुआ है? जोधपुर से अलग हुआ है। फलोदी जिला भी कहां से अलग हुआ है? जोधपुर से अलग हुआ है। संभाग भी इसका कौन सा हो गया? जोधपुर हो गया, ठीक है। तेरहवां जिला है केकड़ी, जो कि अजमेर और टोंक से अलग हुआ है और अजमेर संभाग में है। केकड़ी भी पहले भी अजमेर में था, केकड़ी जो है पहले भी अजमेर में था, बस दिक्कत इतनी थी कि भाई साहब जिला नहीं था, अब इसको जिला बना दिया गया। कोटपूतली बहरोड जो है जयपुर अलवर से अलग हुआ है और इसका जो संभाग है वो जयपुर है, ठीक है। कोटपूतली तो आप जानते हो जयपुर संभाग में आएगा, ठीक है। अगली बात करता हूँ नीम का थाना, जो कि सीकर झुंझुनू से अलग हुआ है और आपके सीकर संभाग में है, ठीक है, सीकर संभाग। अब ये संभाग जो है ये नया संभाग है, ये नया संभाग है, इसका ध्यान रखना भाई। सीकर जो संभाग है मेरे लाडलो, ये नया संभाग है, पहला संभाग आपके सामने नया संभाग आ चुका है, ठीक है। सलूम्बर, सलूम्बर जो कि उदयपुर, पहले सलूम्बर उदयपुर में पड़ता था, लेकिन अब सलूम्बर को अलग जिला बना दिया गया है उदयपुर से अलग करके, और उदयपुर संभाग में है, ठीक है, क्लियर है। खेरथल, खेरथल जो कि अलवर में पड़ता है भाई साहब, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि नाम देखो लगभग खेरथल आप उदयपुर कर सकते हो, तो खेरथल जो कि अलवर में पड़ता है और जयपुर संभाग में है, ध्यान रखना। सांचौर जालोर में पड़ता है और पाली संभाग में है, इसका थोड़ा सा ध्यान रखना भाई। सांचौर जालोर में पड़ता है और पाली संभाग में, इसका ध्यान रखना। शाहपुरा जो जिला है वो भीलवाड़ा से अलग हुआ है और अजमेर संभाग में, क्लियर है। ये 19 जिले हैं, याद आपको हो गए होंगे, मेरे साथ साथ याद करते चलना। जोधपुर ग्रामीण, जोधपुर शहरी जोधपुर से अलग हुए हैं, जोधपुर संभाग में है। केकड़ी अजमेर टोंक से अलग हुए हैं, अजमेर में है। कोटपुतली बहरोड जयपुर अलवर से अलग हुए हैं और जयपुर में है, जयपुर संभाग से संबंध रखता है। नीम का थाना सीकर झुंझुनू से अलग हुआ है, सीकर संभाग में जो कि नया संभाग है। आपके बांसवाड़ा भी नया संभाग है, पाली भी नया संभाग है, क्लियर है। पाली संभाग का ध्यान रखना, ये देखो पाली आ गया, पाली संभाग है, ध्यान रखना, पाली जो है संभाग है नया, ठीक है। बांसवाड़ा, पाली और सीकर तीनों का ध्यान रखना। बांसवाड़ा, बांसवाड़ा, पाली और सीकर, ये तीनों क्या है, नए संभाग बने हैं 17 मार्च 2023 को, ठीक है। ये आपको जिले याद हो गए होंगे। अगली स्लाइड पे चलते हैं। अगली स्लाइड अपने को क्या कह रही है, महत्वपूर्ण तथ्य आपको जो याद ही करने हैं, ठीक है। क्या 19 जिलों हेतु 20 जिलों को तोड़कर पुनर्गठन किया गया है। भाई साहब 20 जिलों को तोड़ा गया है ना, तब जाके 19 जिले बने। अब टोटल जो जिले हैं राजस्थान के, टोटल जिले हो गए हैं 50। कितने हो गए हैं? 50 हो गए, तो इनका ध्यान रखना। और तीसरा ऐसा राज्य राजस्थान बन चुका है जो सबसे ज्यादा जिलों जिलों की संख्या रखता है, ठीक है। तीसरा राजस्थान की, कि कौन सा स्थान आ रहा है राजस्थान का? तीसरा स्थान आ रहा है, इसका ध्यान आप लोगों को रखना है, ठीक है। राजस्थान वर्तमान स्थिति क्या है, कुल नगर निकाय कितने हैं? दो सौ सड़सठ है, इनका ध्यान रखना भाई। राजस्थान की वर्तमान स्थिति की देखें तो कुल नगर निकाय कितने हैं? दो सौ सड़सठ हैं। नगर निगम कितने हैं? ग्यारह है। नया अलवर बना है, ठीक है। नगर निगम कितने हैं? ग्यारह है। नया नगर निगम बना है आपके अलवर, ठीक है। नगर परिषद कितने हैं? अड़तीस है, याद कर लेना, ये पूछे जा सकते हैं आने वाली एग्जाम में, ठीक है। नगर पालिकाएं कितनी हैं? दो सौ अठारह है। तहसील कितनी है? चार सौ बीस है। उप तहसील कितनी है? दो सौ चौंतीस है। जिले कितने हो गए? पचास हो गए। संभाग कितने हो गए? पहले सात थे, अब दस हो गए हैं, ठीक है। याद करना भाई। देखो न, कुल नगर निकाय दो सौ सड़सठ।
कुल नगर निकाय दो सौ सड़सठ, नगर निगम ग्यारह, नगर परिषद अट्ठा सॉरी अड़तीस, नगर पालिका दो सौ अठारह, तहसील चार सौ बीस, उप तहसील दो सौ चौंतीस, जिले पचास और संभाग दस, ठीक है। इनको एक बार और देख लेना, याद आपको हो जाएंगे, ठीक है। क्लियर है। अगली स्लाइड पे चलते हैं। अगली स्लाइड आपको क्या कह रही है, इसका आप लोगों को ध्यान बिल्कुल रखना है। क्लियर करते हुए चलो, जितना पढ़ाया उतना याद कर लेना, आपके एग्जाम में काम आएगा, ठीक है। सर्वाधिक जिलों की संख्या देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश में जो जिले हैं चौहत्तर है, मध्य प्रदेश में चौवन है, राजस्थान में पचास है। चौहत्तर चौवन पचास, यूपी में चौहत्तर, मध्य प्रदेश में चौवन और राजस्थान में पचास। तीसरा ऐसा जिला राज्य बन गया जिसमें सर्वाधिक जिले हैं भाई साहब। राजस्थान का कुल क्षेत्रफल तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनचालीस वर्ग किलोमीटर, वर्ग मील में देखें तो एक लाख बत्तीस हजार एक सौ उनचालीस, ठीक है, ध्यान रखना। देश के कुल क्षेत्रफल का दस पॉइंट इकतालीस, जो कि पहले भी इतना ही था, ठीक है। क्षेत्रफल में कोई चेंज नहीं हुआ है राजस्थान के में, ठीक है, दस पॉइंट इकतालीस ही था पहले भी, अब भी दस पॉइंट इकतालीस है, कहीं ये भी आप गलत करके आ जाओ, ठीक है। कुल स्थलीय सीमा पाँच हजार नौ सौ बीस किलोमीटर है, अंतर्राष्ट्रीय सीमा एक हजार सत्तर किलोमीटर है, चार हजार आठ सौ पचास क्या है कुल अंतर्राज्यीय सीमा है। ये जो फैक्ट फैक्ट हैं या जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं ये वैसे के वैसे ही हैं जैसे पहले थे, ठीक है। इसलिए मैंने वापस यहाँ पे लिखे हैं, वापस इनको यहाँ डाला ताकि कंफ्यूजन में ना रहो, ठीक है। अगली स्लाइड पे चलते हैं, ये इंपॉर्टेंट है भाई, ठीक है, इनका थोड़ा सा ध्यान रख लेना। आपके गांव तो वही है, चीजें वही हैं, लेकिन पढ़ाना जरूरी है क्योंकि आप कहीं कंफ्यूजन में ना आ जाओ कि हो सकता है गाँवों को चेंज कर दिया हो, दक्षिणी गाँव को चेंज कर दिया हो, नहीं जी, वैसे के वैसे ही हैं, इनका ध्यान रखना। अक्षांशीय जो आपके माप है वो तेईस डिग्री तीन मिनट से लेके तीस डिग्री बारह मिनट तक उत्तरी अक्षांश तक है, ठीक है, तेईस तीन से तीस बारह, जो कि पहले भी इतना ही था, ठीक है, इनमें कोई चेंज नहीं हुआ है। देशांतर उनहत्तर डिग्री तीस मिनट से अठहत्तर डिग्री सत्रह मिनट पूर्वी देशांतर, ये भी सेम टू सेम है, ठीक है। कोणा गंगानगर का गांव है जो कि उत्तरी गांव है, कटरा जैसलमेर पश्चिमी गांव है, सिलान धौलपुर पूर्वी गांव है, बोरकुंडा बांसवाड़ा दक्षिणी गांव है। बांसवाड़ा नया संभाग है भाई, बांसवाड़ा नया संभाग है, ठीक है, नए संभाग। अब देखो जिले हैं पचास, संभाग है दस, ठीक है, ध्यान रखना। नए जिले बने हैं उन्नीस, नए जिले कितने बने हैं, उन्नीस बने हैं और तीन बने हैं आपके संभाग, ठीक है। यहाँ जो फैक्चुअल चीज़ें हैं जो आपको याद हो जानी चाहिए वो मैंने आपको बता दी है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है, आपको पसंद आता है वीडियो, आपको याद हुआ है मैटर, तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और अगर आपको इसके आगे का मैटर चाहिए तो लाइक शेयर और कमेंट मेरे को ज़रूर बताएं कि भाई साहब हमें आगे का मैटर भी जल्दी से जल्दी दिला दो, ठीक है, क्लियर है।